Hello everyone, welcome back in my classes. इस वीडियो में मैं आपके साथ सेक्शन 114 से 123 तक डिस्कस करूंगी। ऑलरेडी मैं चैप्टर 9 से सेक्शन 104 से लेके 113 तक तीन पार्ट्स में डिस्कस कर चुकी हूँ। तो ये उसी सीरीज़ का फोर्थ वीडियो है। मतलब चैप्टर 9 पे टोटल चार वीडियोस हैं। पहले आप एक first, second and third videos को देखिए, फिर आप फोर्थ पार्ट को देखिए, तभी आपको ये समझ आएगा। Chapter 9 mains point of view से बहुत इंपॉर्टेंट है, इसलिए इसके मैंने चार पार्ट्स बनाए हैं। और इस पर्टिकुलर वीडियो में मैंने आपके साथ 2018 में जो एमपी मेंस में क्वेश्चन आया था वो भी डिस्कस किया है। तो स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन था, elaborate the provisions of presumption as to entries in land record under MP Land Revenue Code 1959, whether wrong or correct entry in land record can be record, uh, corrected. तो प्रिजम्पशन के बारे में पूछा था कि जो प्रिजम्पशन का प्रोविजन है उसे एलैबोरेट कीजिए और क्या रॉन्ग एंट्रीज को करेक्ट कर सकते हैं इसके बारे में बताइए। ये दोनों चीज़ें इसी चैप्टर में कवर होती हैं। एक्चुअली uh, 2018 अमेंडमेंट के पहले प्रिजम्पशन का प्रोविज़न बहुत बड़ा होता था, इसलिए ये सवाल आया था। अब उसको रिड्यूस करके बहुत छोटा सा कर दिया है, बट नो मैटर what अब भी फिर से क्वेश्चन रिपीट हो सकता है और इसमें कुछ और टेल क्वेश्चन ऐड होके आ सकता है। तो स्टार्ट करते हैं, देखते हैं आज सेक्शन 114। 114 कहता है लैंड रिकॉर्ड। तो अभी तक हम पढ़ते आ रहे हैं 104 से record of rights and then कौन अधिकारी होगा, कैसे उसको म्यूटेशन किया जाएगा। अब हम पढ़ रहे हैं लैंड रिकॉर्ड्स किसे कहा जाएगा 114 में। तो ये प्रीलिम्स में भी क्वेश्चन आ सकता है कि लैंड रिकॉर्ड्स कहाँ दिया हुआ है, या ये भी आ सकता है कि 114 में क्या है। ओके, तो following land records shall be prepared for every village, namely village map, आबादी map, block map under section 107, record of rights under section uh, 108, village khasra और village field book in such form as may be prescribed, भू अधिकार पुस्तिका under section 114A, details of all unoccupied land under section 233, निस्तार पत्रक under section 234, बाजिबुल अर्ज if any under section 242। तो इनको ये लैंड रिकॉर्ड्स प्रिपेयर्ड किए जाएंगे हर एक विलेज में, ठीक है। तो हर एक विलेज का जो पटवारी होगा वो ऐसे ये सारे रिकॉर्ड्स बनाएगा और ये सारे रिकॉर्ड्स के बारे में हम ऑलरेडी चैप्टर लाइक पार्ट 1 2 3 में पढ़ चुके हैं कि 107 में कैसे आबादी मैप बनाया जाएगा, 108 में कैसे हम village of, uh, rights of record of rights prepare करेंगे, भू अधिकार पुस्तिका के बारे में हमने पार्ट 3 में पढ़ा था। Okay, details of diverted land and any other record as may be prescribed. तो अगर कोई लैंड डाइवर्ट हुई है या कोई और रिकॉर्ड्स हैं तो ये सारी चीज़ें जो हैं वो लैंड रिकॉर्ड्स में लिखी जाएंगी विलेज में। अब अर्बन एरिया के केस में देख लेते हैं, तो ऊपर हमने विलेज एरिया के केस में देखा, अब हम देखते हैं अर्बन एरिया के केस में क्या-क्या लैंड रिकॉर्ड्स में बनाया जाएगा, प्रिपेयर किया जाएगा। तो यहाँ पे होगा सेक्टर मैप। तो जैसे ऊपर विलेज मैप था तो यहाँ पे आप सेक्टर मैप है 107 में, रिकॉर्ड ऑफ राइट 108 में, सेक्टर खसरा और sector field book in such form as may be prescribed, भू अधिकार पुस्तिका under section 114 A, details of all unoccupied land under section 233, almost repeated है, बस यहाँ पे, अ, टर्मिनोलॉजी डिफरेंट है क्योंकि हम अर्बन एरिया की बात कर रहे हैं। Details of all unoccupied land under section 233, land reserve for public purposes under section 233A, details of diverted land and any other record as may be prescribed. तो ये सारी चीज़ें होंगी लैंड रिकॉर्ड्स में। नेक्स्ट सेक्शन देखते हैं। अब हम बात कर रहे हैं भू अधिकार पुस्तिका के बारे में। ओके, अ, तो भू अधिकार पुस्तिका जो है ये आपको सेक्शन 114 ए में है और ये क्या कहता है, सबसेक्शन 1 पढ़ते हैं। तो ऊपर शायद मैंने आपसे ये बोला कि मैंने भू अधिकार पुस्तिका को पार्ट थर्ड में डिस्कस किया है, I am so sorry, अब मैं, अ, पार्ट फोर्थ में डिस्कस करूंगी। मेरे को ऐसा लगा कि मैं ऑलरेडी डिस्कस कर चुकी हूँ बट मैंने किया नहीं था, तो आप यहाँ पढ़ लीजिए। सो, अ, इसका सबसेक्शन 1 कहता है the tehsildar may provide to every bhumi swami whose name is entered in the khasra prepared under section 114 भू अधिकार पुस्तिका in respect of his all holdings in the village or sector as the case may be, which shall be provided to him in such form and on payment of such fee as may be provided. तो यहाँ पे ड्यूटी किसकी है प्रोवाइड करने की? तहसीलदार की। ओके, और उस क्या होगा, एक किताब होती है, ओके, जिसके ऊपर लिखा होता है कि ये भू अधिकार पुस्तिका है।
ठीक है, और वो तहसीलदार प्रोवाइड करता है। और उसमें होता क्या है कि जो भूमि स्वामी है उसकी जो भी लैंड है उन सब के बारे में डिस्क्रिप्शन होता है और ये आपको इसके लिए फ़ीस पे करनी पड़ती है। ठीक है, तो तहसीलदार प्रोवाइड करता है, किसको करता है, भूमि स्वामी को करता है। उसमें होता क्या है, उसमें खसरा जो भी प्रिपेयर किया गया है 114 में, वो सारे मतलब लैंड रिकॉर्ड्स, हमने एक सौ चौदह में क्या देखा कि लैंड रिकॉर्ड्स प्रिपेयर किए गए, तो जो भी लैंड रिकॉर्ड्स प्रिपेयर किए गए इन रिस्पेक्ट ऑफ that भूमि स्वामी, वो सारे उसमें एंटर होते हैं। और अगर आपको चाहिए तो आप उसके लिए फ़ीस पे कीजिए और तहसीलदार आपको वो प्रोवाइड करे कराएगा, विलेज में भी और सेक्टर्स में भी। अब द भू अधिकार पुस्तिका shall consist of two parts bound as one book which shall contain such particulars as may be prescribed. तो इसके दो पार्ट्स होते हैं, ठीक है, और दो पार्ट एक बुक में बाइंडिंग होते हैं। The tehsildar may on his own motion or on application of the Bhumi Swami after making such inquiry as it deem fit correct any uh, wrong or incorrect entry in भू अधिकार पुस्तिका। तो प्रीलिम्स का क्वेश्चन ये बन सकता है कि भू अधिकार पुस्तिका uh, में अगर कोई करेक्शन करने हैं तो वो करेक्शन कौन करेगा, तो वो करेक्शन तहसीलदार करेगा। ये भी क्वेश्चन बन सकता है कि उसके लिए कोई एप्लीकेशन लगानी ज़रूरी है या वो खुद कर सकता है, तो यहाँ पे दे रखा है दोनों, या तो वो खुद कर सकता है या एप्लीकेशन अगर भूमि स्वामी लगाता है कि करेक्शन कीजिए तो वो उसकी इंक्वायरी करेगा, उसको ठीक लगता है तो, और फिर करेक्शन कर देगा भू अधिकार पुस्तिका में। तो ये पर्टिकुलर सेक्शन बहुत इंपॉर्टेंट है, सेक्शन 114 ए भू अधिकार पुस्तिका, so sorry. Next is section 115। अब ये बात करता है करेक्शन ऑफ रॉन्ग और incorrect entry in land records. और लैंड रिकॉर्ड्स कौन से, जो हमने प्रिपेयर किए थे आ, कहाँ पे, सेक्शन 114 में। 114 की मार्जिनल हेडिंग थी लैंड रिकॉर्ड्स, तो उन्हीं लैंड रिकॉर्ड्स में करेक्शन करना हुआ तो करेक्शन कौन करेगा और कैसे होंगे। The SDO may on his own motion or on application of any aggrieved person after making such inquiry as deemed fit, correct any wrong or incorrect entry including an unauthorized entry in the land records prepared under section 114 other than Bhu Adhikar Pustika and record of right, and such correction shall be authenticated by him. तो यहाँ पे जो अथॉरिटी है वो है सब डिविजनल ऑफिसर एसडीओ, ठीक है, वो करेक्शन करेगा और या तो खुद कर लेगा ओन मोशन पे या उसके लिए करेक्शन के लिए एप्लीकेशन बनाएगा जिसको करेक्शन करवाने हैं वो, और जो भी रॉन्ग या इनकरेक्ट एंट्रीज हैं इंक्लूडिंग एन अनऑथराइज्ड एंट्री, अगर कोई अनऑथराइज्ड एंट्री है तो उसको रिमूव कर देगा, तो वो सारी चीज़ें कौन करेगा? एसडीओ। लेकिन अदर देन भू अधिकार पुस्तिका, ये क्यों लिखा है? क्योंकि हमने ऊपर देखा कि भू अधिकार पुस्तिका में अगर कोई करेक्शन किए जाएँगे तो वो तहसीलदार के द्वारा किए जाएँगे, ना कि एसडीओ। तो इसलिए यहाँ पे इन्होंने लिख दिया अदर देन भू अधिकार पुस्तिका। अब यहाँ पे कहता है provided that no action shall be initiated for correction of any entry pertaining to a period of 5 years without the sanction in writing of collector. ये प्रोवाइजो ये कहता है कि 5 सालों से ज़्यादा के लैंड रिकॉर्ड्स का करेक्शन नहीं किया जाएगा एसडीओ के द्वारा जब तक कि सैंक्शन कलेक्टर ना दे दे। मतलब फॉर एग्जांपल कि 2001 जनवरी, सॉरी, वन, फर्स्ट ऑफ जनवरी 2020 से लेके फर्स्ट ऑफ जनवरी 2025 तक का तो वो खुद करेक्शन कर सकता है, बट अगर उसको इससे ज़्यादा का करेक्शन करना है तो वो सैंक्शन प्राप्त करेगा कलेक्टर से और उसके बाद ही वो, अ, उसमें करेक्शन कर सकता है लैंड रिकॉर्ड्स में। ये जो पॉइंट है ये पीटी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। अब हम देखते हैं सबसेक्शन 2। ये कहता है no order shall be passed under subsection 1 without getting a written report from the tehsildar concerned and giving an opportunity of hearing to all parties interested, provided that where interest of government is involved, the SDO shall submit the case to the collector. अब यहाँ पे एक राइडर लगाया जा रहा है कि जब भी करेक्शन किए जाएँगे तो एक रिटर्न रिपोर्ट मांगी जाएगी तहसीलदार से और जो भी पार्टीज़ हैं उनको अपॉर्चुनिटी ऑफ बीइंग हर्ड दिया जाएगा। और प्रोवाइजो कहता है कि अगर कोई गवर्नमेंट की लैंड इन्वॉल्व है तो एसडीओ को वो जो केस है वो कलेक्टर को सबमिट करना पड़ेगा। अब हम देखते हैं आगे सबसेक्शन 3। सबसेक्शन 3 कहता है on receipt of a case under subsection 2 the collector shall make such inquiry and pass such order as he deems fit. Subsection 2 में कलेक्टर को जब भी केस मिलेगा तो वो इंक्वायरी कर सकता है और जो भी उसे ऑर्डर सही लगे वो पास कर सकता है। सबसेक्शन, सॉरी, सेक्शन 117 जो मैंने ऊपर आपसे क्वेश्चन डिस्कस किया वो प्रिजम्पशन से रिलेटेड था, वो 117 का ही क्वेश्चन था। तो ये पूछा जा रहा है, मार्जिनल हेडिंग कहती है presumption as to entries in land records. All entries made under this chapter in the land record shall be presumed to be correct until the contrary is proved. 117 कहता है ये जो मार्जिनल हेडिंग है ये 2019 के MPCJ prelims में भी आपको पूछी गई थी कि presumption as to entries in land records कहाँ दिया हुआ है, तो ये सेक्शन 117 में दे रखा है। और क्या कहा गया है इस सेक्शन में कि ये प्रिज्यूम कर लिया जाएगा कि लैंड रिकॉर्ड्स जो कि 114 में हमने बनाए थे वो करेक्ट हैं जब तक कि उसके अगेंस्ट में कुछ प्रूव नहीं हो गया। 118 से ले और 119 जो है वो डिलीट कर दिए गए हैं। 120 क्या कहता है, requisition of assistance in preparation of maps and land records. Subject to rules made under this code, any revenue officer, revenue inspector, nagar sarvekshak or patwari may, for purpose of preparing or revising any map or plan required for or in connection with any record or register under this chapter, call upon any holder of land and any holders of plot in Awadi to point out the boundaries of his land or plot. तो अब यहाँ पे ये कह रहा है कि कोई भी जो रेवेन्यू ऑफिसर है, रेवेन्यू इंस्पेक्टर है, नगर सर्वेक्षक या पटवारी है, वो कॉल कर सकता है किसी भी होल्डर ऑफ लैंड को कि वो अपनी बाउंड आए और अपनी बताए कि हाँ उसकी लैंड की बाउंड्री क्या है, कहाँ से कहाँ तक उसकी लैंड एक्सटेंड करती है। नेक्स्ट 121 जो है वो डिलीट कर दिया गया है। अब आता है सेक्शन 122। ये कहता है exemption from provisions of this chapter. The state government may by notification direct that this chapter or any provisions thereof shall not apply to any specified local area और टू एनी लैंड और क्लास ऑफ विलेज और लैंड। तो किसके पास पावर है एग्जेम्प्ट करने की किसी भी लैंड को? स्टेट गवर्नमेंट के पास। स्टेट गवर्नमेंट चाहे तो कह सकती है, नोटिफिकेशन इशू करके ये बात कह सकती है कि इस चैप्टर में, मतलब चैप्टर 9 में जो भी चीज़ें दे रखी हैं वो इस पर्टिकुलर लोकल एरिया या लैंड पे नहीं लगेंगी। 123 कहता है record of rights as commencement of code, मतलब ये जब कोड में, आ, ये कोड जब एनफोर्स हुआ, जब ये आया, उस वक्त पे जो ऑलरेडी रिकॉर्ड ऑफ राइट्स थे उनका क्या किया जाएगा, जो ऑलरेडी लैंड लोगों के पास थी उनका क्या किया जाएगा, उसके बारे में 123 बात करता है। सबसेक्शन 1 कहता है until record of right for the village in the Madhya Bharat, Bhopal, Vindhya Pradesh and Sironj region is prepared in accordance with the provision of section 108, the Jamabandi or Khatoni of every such village for the agriculture year as the state government may notify shall, as far as it contains the particular specified in section 108, be deemed to be record of rights for that village. ये कह रहा है be deemed to be record of right for that village.
क्या क्या? जमाबंदी एंड खतौनी। तो देखो ये कहता है कि इन रीजन्स में जो रीजन्स यहाँ पे दे रखी हैं, मध्य भारत, विंध्य प्रदेश, सिरोंज, ओके, इन रीजन में जो भी जमाबंदी थी, जमाबंदी भी एक टाइप का डॉक्यूमेंट होता है, गवर्नमेंट का डॉक्यूमेंट होता है, और खतौनी भी एक टाइप का गवर्नमेंट का डॉक्यूमेंट होता है इन रिस्पेक्ट ऑफ लैंड, जो आपकी ओनरशिप को बताता है। ओके, तो जमाबंदी और खतौनी जो हैं उनको माना जाएगा कि वो रिकॉर्ड ऑफ राइट्स हैं, उन्हें डीम कर लिया जाएगा कि वो रिकॉर्ड ऑफ राइट्स हैं। The Jamabandi और Khatoni referred to in subsection 1 shall be published in the village in such manner as may be directed by the collector. तो कलेक्टर जैसे डायरेक्ट करेगा उस अकॉर्डिंग जमाबंदी और खतौनी को पब्लिश कर दिया जाएगा विलेज में। नेक्स्ट कहता है objections may be filed to any entry in Jamabandi or Khatoni which shall be disposed of by the tehsildar in such manner as may be prescribed. तो अगर कोई जमाबंदी या खतौनी तहसीलदार ने डिस्पोज कर दी है तो उसका ऑब्जेक्शन भी फाइल किया जा सकता है। सबसेक्शन 4 कहता है jamabandi of the village in the Mahakoshal region. तो देखो ऊपर हमने सारी रीजन मध्य भारत, सिरोंज, भोपाल कवर कर ली थी, लेकिन हमने महाकौशल रीजन को छोड़ दिया था। अब ये रीजन्स क्या हैं, ये जब आप MPLRC को डीप में पढ़ेंगे तो आपको समझ आएगा कि मध्य प्रदेश में जो लैंड है वो कितने रीजन्स में डिवाइडेड है। मैं इसके लिए अलग से लेक्चर लेके आऊँगी, तो वहाँ पे आप समझेंगे कि ये रीजन्स कैसे डिवाइड होती हैं और कैसे मध्य प्रदेश में जो लैंड है उसको डिवाइड कर रखा है Bhopal region, Sironj region, Mahakoshal region, Madhya Bharat region में। तो ये बोलता है the jamabandi of village in Mahakoshal region for the agriculture year 1954 1955 shall continue to be deemed to be record of right of such village until a record of right is prepared in accordance with the provision of section 108। मतलब महाकौशल रीजन में जो भी जमाबंदी थी, ठीक है, एग्रीकल्चर ईयर 1954 से लेके 55, मतलब इस एक साल के लिए उसको कंटिन्यू किया आ, माना जाएगा कि वही अब रिकॉर्ड ऑफ राइट्स है उस विलेज का, जब तक कि सेक्शन 108 में रिकॉर्ड ऑफ राइट नया नहीं बन जाता। ठीक है, तो आपको समझ आया होगा। हम सेक्शन 108 को फिर से देख लेते हैं। सेक्शन 108 अगर आपको नहीं समझ में आया तो आप उसको एक बार फिर सुन लें कि record of rights at commencement of this code, मतलब इस कोड के आने के पहले हम किन चीज़ों को, क्योंकि अब जब ये कोड आएगा तो इस कोड में आने के बाद 108 में नए रिकॉर्ड्स ऑफ राइट बनाए जाएंगे, ठीक है, तो उसके पहले के जो रिकॉर्ड्स हैं उनसे हम कैसे डील करेंगे उसके बारे में बात कर रहा है। तो वो ये कह रहा है कि इसके पहले जो भी जमाबंदी है, जो भी खतौनी है, उसको हम अभी फ़िलहाल रिकॉर्ड ऑफ राइट डीम कर लेंगे और फिर जब 108 में रिकॉर्ड ऑफ राइट नए बन जाएंगे तो फिर हम उन रिकॉर्ड्स ऑफ राइट को कंटिन्यू करेंगे, ठीक है। So this was it for chapter 9। तो हमारा इस चैप्टर 9 कंप्लीट हो गया है और thank you so much for giving your precious time for my videos and for whatever love you are showing to my channel. Thank you so much.